दोस्तों मेरा नाम दितिन सक्सेना और आप सभी का मेरे यूटीब चैनल पर बहुत-बहुत स्वागत है दोस्तों मैं अपने इस वीडियो के माध्यम से जिनकी टर्न ओवर 5 करोर तक है GSTL 3B की ड्यू डेट्स, रेट फाइलिंग फी, रेट ओफ इंट्रेस्ट क्या है इस लिए दोस्तों मैं बताता हूं आपको, फरवरी 2020 से अगस 2020 के लिए 5 करोड तर्न ओवर वालो के लिए क्या-क्या ड्यू ड्यू डेट्स है तो दोस्तों देखिए, मैं डिस्पेले में आपको ड्यू ड्यू डेट्स देता हूं, विद लेट फाइलिंग फी एंड इंट्रे अगर यह turnover up to 5 कोड़ वाले के देखें दोस्तों यह state wise है आप चेक कर सकते हैं आपका state कौन से उसके अंदर आता है इस्टेट B के अंदर असाम अरुनाचर प्रदेश, बिहाज, चंडिगर, देली, हरियाना, इमाचल प्रदेश, जारकन, जम्मुकस्मी, लद्दाग, मनीपूरम, मिजोरम, मिगाले, नागालेंड, औरीसा, पंजाब, राजिस्तान, सिक्किम, तरीपूरा, उत्राखन, उत्र पल्पदेश वेस्ट भंगल आते हैं, पताता हूँ, आपको फर्वरी 2020 से जुलाई 2020 के लिए स्टेटे के लिए क्या क्याक्य अंद्धोटेट्स हैं, देगे फर्वरी 2020 के लिए 30-J neighb 2020, मास 2020 के लिए 3जूरय 2020, अप्रेल 2020 के लिए 6 N S light test नहीं देना होगा तो इसके बाद अगर आप फाइल तो 9% इंटेस्ट तो सितं नियुक्त नहीं जमा करना है। उसके बाद आपको 18% इंट्रेस्ट देना होगा, यह state A के लिए, state B के लिए, फरवरी से जुलाई 2020 की due dates, मैं बताये था हूँ आपको फरवरी 2020 की 30 जुन 2020 है, मास 2020 की 5 जुलाई 2020 है, अप्रेल 2020 की 9 जुलाई 2020 है, मैं 2020 की 5 सितंबल 2020 है, जुन 2020 की 25 सितंबल 2020 है, जुलाई 2020 की 29 सितंबल 2020 है, इन ड्यू डेट्स पे अगर आप रिटन फाइल कर देते हैं, तो आपको कोई late filing fee इंट्रेस्ट नहीं जमा करना, अगर इसके इन ड्यू डेट्स के बाद जमा कर दे, तो 9 जुन परसें ट्रेस्ट देना होगा, आपको 30 सितंबल 2020 के लिए, अगर आप 3 अक्टूबल 2020 तक रिटन फाइल कर देते हैं, तो आपको कोई late filing fee इंट्रेस्ट नहीं जमा कर देना होगा, अभी मैं more than 5 करोल वालो के लिए भी एक वीडियो बना रहा हूँ, उसे जरूर देखें, और मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें, धन्यवाद,